दोस्तों, मेरे पीछे तीन तस्वीरें हैं। पहली तस्वीर अनुप्रिया पटेल की, दूसरी संजय निषाद की और तीसरी तस्वीर ओम प्रकाश राजभर की है। ये तीनों उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी हैं। उत्तर प्रदेश की सरकार में तीनों की ही पार्टियों के नेता मंत्री हैं। संजय निषाद खुद मंत्री हैं, ओम प्रकाश राजभर खुद मंत्री हैं और अनुप्रिया पटेल के पति आशीष पटेल उत्तर प्रदेश की सरकार में मंत्री हैं। लेकिन लोकसभा चुनाव 2024 का नतीजा आने के बाद तस्वीर बड़ी तेजी से बदली। ये तीनों जो उत्तर प्रदेश में सहयोगी हैं, दिल्ली में जब एनडीए की मीटिंग हुई और narendra modi को सर्वसम्मति से एनडीए का नेता चुना गया तो जो तस्वीर सामने आई उस तस्वीर को भी देखिए। ये वो तस्वीर है, बीच में narendra modi खड़े हैं, एक तरफ जेपी नड्डा हैं, राजनाथ सिंह हैं, अमित शाह हैं और अगर सहयोगी दलों की बात करेंगे तो जीतन राम मांझी, नीतीश कुमार, नायडू साहब खड़े हुए हैं, अनुप्रिया पटेल खड़ी हैं, पवन कल्याण खड़े हैं, चिराग पासवान हैं, जयंत चौधरी हैं, तमाम नेता नजर आते हैं। लेकिन इन नेताओं की इस शक्ति प्रदर्शन से भरी तस्वीर में कहीं भी ओम प्रकाश राजभर या संजय निषाद क्यों नजर नहीं आते, ये सवाल अहम है। और सवाल अहम इसलिए भी है क्योंकि ये तीनों नेता पूर्वांचल की राजनीति करते हैं, लेकिन तीनों नेताओं के साथ जो समस्या सबसे बड़ी सामने आ गई वो समस्या ये है कि अनुप्रिया पटेल दो सीटों पर चुनाव लड़ी, ओम प्रकाश राजभर को एक सीट दी गई इनके सिंबल पर, वो सीट घोसी की थी। अनुप्रिया पटेल को जो दो सीटें मिली उनमें से एक सीट रॉबर्ट्सगंज की अनुप्रिया पटेल की पार्टी की प्रत्याशी रिंकी कोल हार गई। संजय निषाद के बेटे संत कबीर नगर से बीजेपी के सिंबल पर चुनाव लड़े, वो भी चुनाव हार गए। ओम प्रकाश राजभर के बेटे के लिए तो न जाने कितनी ताकत लगाई गई। प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री narendra modi ने रैलियां की, अमित शाह ने रैली की, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रैली की, उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने ओम प्रकाश राजभर के बेटे अरविंद राजभर को घुटनों पर बिठाकर माथा झुकवाकर माफी तक मंगवाई, लेकिन उसके बावजूद एक लाख चौसठ हजार वोटों से ओम प्रकाश राजभर के पुत्र अरविंद राजभर चुनाव हार गए। संजय निषाद के बेटे भी चुनाव हार गए। अनुप्रिया पटेल की पार्टी एक सीट पर चुनाव हार गई और दूसरी सीट पर अनुप्रिया पटेल खुद सैंतीस हजार से वोटों से चुनाव जीत पाई। कहां मार्जिन इनका दो लाख हुआ करता था। अब ये तो आज की स्थिति है, आज की खबर है कि इन लोगों को उस मीटिंग में नहीं बुलाया गया, राजभर को और संजय निषाद को, लेकिन खबर इससे आगे की है। वो खबर ये है कि चर्चा है कि उत्तर प्रदेश में बहुत जल्द मंत्रिमंडल विस्तार होने वाला है और उस मंत्रिमंडल विस्तार में कई मंत्रियों की छुट्टी हो सकती है, कई मंत्रियों के विभाग बदल सकते हैं। यानी कि पंचायती राज विभाग पाने के बाद ओम प्रकाश राजभर जो बिल्कुल मुतमईन हो गए थे, निश्चिंत हो गए थे, अब उनके लिए संकट के बादल हैं कि उत्तर प्रदेश में कभी भी मंत्रिमंडल विस्तार हो सकता है, कुर्सियां बदल सकती हैं, कमरे बदल सकते हैं, लोगों के दफ्तर बदल सकते हैं, या यह भी हो सकता है कि नाम के साथ पूर्व मंत्री लिख जाए। अनुप्रिया पटेल के पति भी उत्तर प्रदेश की सरकार में मंत्री हैं, लेकिन जो प्रदर्शन अपना दल का रहा है, जो प्रदर्शन निषाद पार्टी का रहा है, जो प्रदर्शन ओम प्रकाश राजभर का रहा है, उसको देखते हुए उत्तर प्रदेश में कई तब्दीलियां होंगी। क्योंकि 2019 में चौंसठ सीटें जीतने वाली भारतीय जनता पार्टी और उनके तमाम सहयोगी दलों का गठबंधन एनडीए इस बार 36 सीटों पर सिमट गया है। तो ऐसे में बहुत से लोगों की मंत्री पद से छुट्टी होगी और बहुत से लोगों का केंद्र में मंत्री बनने का सपना भी चकनाचूर हो सकता है। उनमें नाम अनुप्रिया पटेल का भी है। यानी उत्तर प्रदेश की राजनीति आने वाले 10 से 15 दिनों के अंदर बहुत तेजी से बदलेगी। और क्योंकि अब उत्तर प्रदेश में बहुत जल्द तकरीबन 9 से 10 सीटों पर विधानसभा का उपचुनाव भी होना है, क्योंकि कई विधायक ऐसे हैं जो सांसद बन गए हैं, तो उनकी सीटों पर उपचुनाव भी होना है। कई विधायक जो सांसद बने उनमें नाम अखिलेश यादव का भी है, कई विधायक जो सांसद बने उनमें नाम अवधेश प्रसाद का भी है, जियाउर रहमान बर्ग बर्क का भी है, अतुल गर्ग का भी है, कई नाम उसमें आते हैं। और उसके साथ साथ कुछ एमएलसी ऐसे हैं जो सांसद बन गए हैं, जिनमें जितिन प्रसाद और नरेश उत्तम पटेल भी शामिल हैं। यानी उत्तर प्रदेश में बहुत जल्द एक बार फिर चुनावी महासंग्राम भी देखने को मिलेगा और मंत्रिमंडल में फेरबदल भी देखने को मिलेगा, विस्तार भी देखने को मिलेगा और तेजी से बदलती हुई उत्तर प्रदेश की सियासत को भी हम और आप बड़े करीब से देखेंगे।